हेलो दोस्तो मैं विने आनन्द आवकाइन फ्रोडोस्त आप सबका स्वागत करता हूं और आज के इस वीडियो में मैं आपको स्पाइरल आप साइन्टिपिक मेथड के बारे में पताने जा रहा हूं तो चलिए वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना और इसको जब अग आगनाथन के द्वारा दिया गया और किसले दिया गया है तो तो डिमंस्ट्रेट डाट लैबरिंशिप इस साइन्स नाम से पता चल्ए क्या कि साइन्टिपिक मैथड के बारे में बताए जा रहा है यानि साइंस क्या हुआ कि वैसा मैथड जो साइन्स से रिलेटेड़ हो यानि is scientifically proven चीज है वो क्या है scientific method है अब यह जो scientific method है वो क्या है spiral है यानि इस तरह से हैं तो इसके बारे में बताया जा रहा है और यह बताया जा रहा है एसा रंगनाथन के दुआ तो तो उन्होंने क्या बोला कि to demonstrate डिखाने की कोशिج की कि जो लाइबरी है वो क्या है दरजसल एक साइन्स है और साइन्स आपको पता है किआ होता है कि जो डेमेंस्तेशन पर धारित होता है जो एक्टिविटी पर प्राक्टिकल पधारित होती है यानि जो आप कह सकते हो क्या कि जो भी करमवद जो भी प्रेक्शन होती है जो भी ऑब्जर्वेशन होती है जो भी सैंस कहा जाता है तो शेंपल सी बात है कर लोने इस लैवरोशिप को साइस बताने के लिए उन्होंने इसा रंगनात्र ने अपने सेकेंग एडिशन ओफ लव माइढ़ने लॉआँटिब नभी चैपटर इंटाइटल स्पारग व् पब्लिश किया था उसमें एक चैप्टर था उस चैप्टर का नाम था spiral of scientific method और इसी चैप्टर में उन्होंने सबसे पहले spiral of scientific method के बारे में बताया था कि कि लाबरिशिप दरसल क्या है एक science है उसी को demonstrate करने के लिए यह दिया गया था उनने बताने कोशिश की जो लाबरी साइंस discipline है जो लाबरी साइंस सब्जेक्ट है वो दरसल क्या है एक scientific nature को फॉलो करता है यानि उसमें जो भी development होते हैं वो सारे development जो भी सारे research होते हैं वो सारे research scientifically होते हैं okay सब्सक्राइब की उन्होंने बोला किया he said science moves like a spiral है उन्होंने बताए कि साइनस से जो उसका इंड होता है वो चलता रहता है चलता रहता है तो इक spiral कि तरह होता है र делает मुब्स clockwise जो की clockwise ब्लॉप करता है इन किसक्ञलए keeps moving on to new places it means science is always progressive scaling new heights and discovering new knowledge यानि science जो है हमेशा progress करता है हमेशा progressive होता है नए नए उचाईयों कोछ होता है नए नए knowledge को discover करता है यही तो होता है क्या science होता है और यह science क्या है उसी तरह spiral की तरह है जो घुमता चला जाता है तो simple से concept आपको समझ में आ गया होगा कि spiral क्या है अब आते हैं इसके structure में कि spiral में इसके जो structure से क्या structure दिए गया है तो इसको four quadrant में divide किया गया है यानि इस तरह से एक first हो गया second हो गया third हो गया और यह fourth हो गया यानि चार quadrant में इससे divide किया गया है एक structure इसको चार कोड़ेंट में divide किया गया है दो axis का use करके x & y का and इसमें जो spiral moves कैसे करते है clockwise करते हैं यह कैसे है और यहां से क्या होता है clockwise यह rotate करता है तो इसमें जो lowest end है जो वर्टिकल आने आपर है यह क्या है घंच लाइन है और यह क्या भॉटीकल लाइन तो जो में इसे कहा जाता है एन नादी है जो ऑपर पाठ वो क्या जनित है यह वटीकल का यह जो नीचे वाला पाठ वो नादीर है नैंसर लिप्ट वाला सायड 진행 डिए लेट वाला साइड यह हो गया लेट वाला क्या है जैनित है यह अपको याद उखना है कि जो यहाँ पर है है और यहां पर एसेंडेंट है और इसरेंडंट में देंडेंट और यह उपर क्या जनेथ है और नीचे किस नदीर और यहां इसेंडेंटेंट तो यहां से और यह बढ़ रहा है तो बढ़ने के बाद क्या हो गया तो इस तरह से यह हो गया तो आपको आढ़ दखना है Ascendant, Genit, Descendant and Nadir मैं अब आते हैं कि जो दिए गए हैं यह क्या है इसमें phases होते हैं तो चार तरह के phases है एक है Imprical phases है एक है Hypothesizing phase है एक है deductive phase और एक है फर्स्ट क्वाडरेंट है वो यहां से स्टार्ट होता है यानि यह कौन सा डारेक्शन हो गया तो यह हो गया यह तो हो गया और यह हो गया वेस्ट हो गया यानि साउथ वेस्ट में जो क्वाडरेंट है वो फर्स्ट होगा फिर वेस्ट नॉर्थ में होगा सेकेंड क्वाडरे कहा जाता है hypothesizing phase third quadrant हो कहा जाता है deductive phase और fourth quadrant को कहा जाता है verification या testing कहा जाता है तो यह चार phases है अब ध्याम देते हैं यह जो first phase होता है यह जो empirical phase है या first quadrant है तो यह क्या होता है इसमें है experience and observation preparation यानि simple से देखो कि एक किसी भी subject की study करने है अब वह study कौन-कौन से phase में होते हैं और क्या-क्या होता है उस phase में तो जो पहला phase होता है empirical phase में किसी subject का जब research किया जाता है जब किसे subject को में कुछ धूंडा जाता है research किया जाता है find out किया जाता है तो सबसे पहले experience या observation की जाती है कि उसमें क्या develop किया जा सकता है क्या सीज उसमें कमी हो रही है कि उसको दूर किया जा सकता है तो होता है empirical phase में जब वो second phase आता है hypothesizing phase आता है अब उसमें hypothesis बना जाता है imagine कि उस research में क्या हमको ढूंडना चाहिए क्या hypothesis बनाना चाहिये तूह आता है second phase में आता है यानी second quadrant में आता है hypothesizing phase आता है जर्जमें imagination किया लाता है जिसLoora हो और इसमें referring इस में आगे बढ़ा है इंटलेक्टिवल लगता है आपना लॉजिक लगा कर उसे इसे जाते हैं उसको एरेंज करते हैं अब जब वह जाता है तब उसको क्या करते है फिर उसे vérify किया जाता है यह हमारा जो data जो collect हुआ हमने जो hypothesis बनाया था उस hypothesis से कितना data match कर रहा है यानि हो हम लोग उसको verify करते हैं उसको test करते हैं अलग-छग formula mathematical formula यूज़ करते हैं अपने अलग-छग अगर वो आ जाता है तो OKE है, अगर नहीं आता है तो फीर से यहाँ पता है इसे刺 इंपरीकल फेज में आता है ओप इसी तरह वो फेशी से चलता रहता है और चलता ही रहता है तो यहीं है स्पाइरल साइंटिफिक मेथड जो कि डॉक्टर एसा रंगनातिन बताया कि अगर जो रिसर्च किया जाता है तो रिसर्च करने में अगर वह वेरिफिकेशन सही होती है तो सही है वहां पर रुख जाती है अगर नहीं होती है तो फिर क्या होता ह चलते रहते और यही अगर रुक भी जाती। तो उसमें कुछ न कुछ कमी जरूर होता है कही न कहीं क्या प्राप्लम होता है और इसी जो नाधीर है बॉत्त है यह तरह आगी बहता पिर क्या है our city और आपको यादेखना है कि फिस्ट फेज में कि नं फैर्ट फेज में नादिर एस्णनाजाए टाएreckनश में असली के लिए जए यह जाता है जैज नच वेठीए यहाद रहो जाएगा सिंपल सा है अपने experience से अपने observation से अपने development किया जाता है और इसमें क्या होता है उसको फांड किया जाता है उसको रिकॉर्ड किया जाता है यानि आपको बस ध्यान रखना है कि research कैसे होगा research करने के पहले हमको क्या करना पड़ेगा observe करना पड़ेगा अगर वह होगा तभी तो आगे जाकर hypothesis बनाएंगे तो यह पहला काम हो गया फस्कॉर्डेंट में अब आते सेकेंड क्वार्डेंट सेकेंड में क्या करते हैं लॉजिक रिजनिंग लगाते हैं radiation from acting पाटिकूलाइजन पाटिकूलाइज intuition पर फोकस करके इसको पाटिकूलाइज करने कीचस की जाती Kelly थर्ड क्वार्डेंट है उसमें क्यां, intuition है, सम इंटेंसिती, वहाँ पर intellect लगाना, अपना दिमाग लगाना है, data कलिक करना है, तो वो क्वार्डेंट 3 हो गया, और क्वार्डेंट 4 है, progression towards the concrete, अब उसको concrete बनाना, concrete form करना है, एक क्या करते हैं उसे, सब्सक्राइब करना और आपको कोई प्राब्लम हो कोई प्रशानी हो और कोई भी क्योड हो सो कमेन करें